Kharcha Pani is brought to you by Livogen tonic. थकान और कमजोरी से दे आजादी।
क्या हुआ? गाड़ी ज्यादा बड़ी है?
<laughs> गाड़ी? अरे काश मुझमें ये सोफा पुश करने की ताकत होती।
थकान और कमजोरी खून में आयरन की कमी के लक्षण हैं। लीजिए Livogen tonic. इसमें है ऑर्गेनिक आयरन और कई ऐसे तत्व जो दें कमजोरी से आजादी।
नमस्ते, मेरा नाम है सिद्धांत, साथ में है अंशुमान जी। ये है kharcha-pani का एक और एपिसोड। और kharcha-pani में इन दिनों हम लोग Vaccine, vaccine को लेकर, vaccine का जो अर्थशास्त्र है उसको लेकर जो केंद्र सरकार के ऐलान है, जो तैयारियां हैं, हम उनको ज्यादा फोकस पे रख रहे हैं। अंशुमान जी, बड़े कुछ ऐलान आए हैं आज देश में vaccine को लेकर।
हाँ, हाँ, vaccine को लेकर,
और एक बताएं, बताएं सर।
हाँ, kharcha-pani में आप सबका स्वागत है। आ, सिद्धांत, हम लोगों ने कल जिन चीज़ों पर चर्चा की थी, आ, आज उनका फॉलो अप करने का दिन है। कल हम लोगों ने आ, जिन, आ, जिन विषयों को उठाया था, था कि vaccine की प्राइस अलग-अलग होगी, आ, vaccine महंगी होगी, आ, राज्यों को अपने स्तर पर आ, मुफ्त vaccine देने की, अगर वो देंगे तो उसके बजट की व्यवस्था उनको करनी पड़ेगी। वो सारी चीज़ें आज खुलकर सामने आ रही हैं।
हम्म, और खबरें बड़ी ऐसी हैं कि आप उनको असमानताओं की दृष्टि से देखें, उनमें कोई ना कोई एक, एक, एक जो इक्विलिब्रियम है उसको गायब होता हुआ देख सकते हैं उन सुर्खियों में।
हम्म। हाँ।
सुर्खियां हैं कि Serum Institute ने अपने दाम ओपन कर दिए हैं कि असर प्राइवेट अस्पतालों को और राज्य सरकारों को क्रमशः छह सौ रुपए और चार सौ रुपए प्रति डोज पर vaccine दी जाएगी अंशुमान जी। और ये सब वो खबरें तब आ रही हैं जब raw material की क्राइसिस है Serum Institute के पास, और स्पुतनिक जो vaccine है, तीसरी vaccine, तीसरा vaccine कैंडिडेट जो है जो भारत में आ रहा है डॉक्टर रेड्डी द्वारा, वो उसने साफ किया है कि लगभग लगभग ये साफ हो चुका है कि वो अब ग्लोबल रेट्स पे ही India में आएगा। जो दुनिया भर में उसके दाम है वो उसी दाम पर India में आएगा। India का जो रेगुलेशन का पूरा चैप्टर है जो बंद हो रहा है धीरे धीरे vaccine को लेकर, या कहें कि राज्यों के लिए अलग रेगुलेशन है और हमारे लिए अलग, केंद्र के लिए अलग रेगुलेशन है, तो उसमें स्पुतनिक अपने आप को बिठा रहा है। और हम इन सब चीज को बीच यूएस के raw material की क्राइसिस है, यूएस के ड्रग्स के बैन है। अंशुमान जी, सबसे पहले सीरम की प्राइसिंग, जैसा हमने पहले बताया, दो अलग-अलग स्लैब प्राइवेट अस्पतालों और राज्यों के लिए तो है ही है, केंद्र के लिए भी अलग स्लैब है। नई vaccine प्रोक्योरमेंट पॉलिसी कहती है कि पचास परसेंट vaccine का प्रोडक्शन केंद्र खरीदेगा, पचास परसेंट खुले मार्केट में, चाहे राज्य खरीदे चाहे प्राइवेट अस्पताल खरीदे। और जो ढाई सौ रुपए में आपको प्राइवेट अस्पताल में लग रही थी vaccine, वो बंद हो गई,
बंद हो रही।
तो अंशुमान जी, इस पूरे vaccine के स्ट्रक्चर को जो इतना ज्यादा जीएसटी के तमाम स्लैब्स जैसा होता जा रहा है कि आपको तीन चार प्राइस कैटेगरी दिख रही है, मतलब प्राइवेट अस्पताल में अगर आप vaccine लगवाने के बारे में सोचते हैं तो दो डोज में इम्यूनाइज होने की कीमत आपकी बारह सौ रुपए बैठती है।
हाँ।
तो क्या है vaccine का प्राइसिंग स्ट्रक्चर इतना कंफ्यूजिंग, इतना ज्यादा बहुमुखी क्यों है सब कुछ?
अब सिद्धांत, हम लोगों ने लगातार जब इस पर चर्चा की थी, कल भी इस पर चर्चा की थी, तो बहुत सारे सारे लोग जो अब देखते हैं, जो हमारे दर्शक हैं और जो प्रोत्साहक हैं, वो बहुत सारे प्रश्न पूछते हैं। उनको लगता है कि कुछ चीज़ें चीज़ें ऐसी हैं जो जटिलताओं के बीच में उन्हें उनके उन्हें समझ में नहीं आती, और हमारी कोशिश ये होती है कि हम आपको वो चीज़ें बताएं जो आपके लिए जानना जरूरी है। भले ही आपको सुनने में, में, में शुरुआत में थोड़ा चुनौतीपूर्ण लगे, लेकिन आपको सतर्क करना, आपको बताना जरूरी है। और इसलिए हमने पिछले साल से लेकर अभी तक vaccine पर kharcha-Pani और अर्थात में जितनी बार चर्चा की है, हमने सबसे महत्वपूर्ण बातें बात ये बार बार बताई है कि vaccine की प्राइसिंग भारत में बहुत बड़ा इशू होने वाली है। ये बात हमने जब पिछले साल vaccine पहली बार कोवैक्स और कोविशील्ड को मंजूरी मिली थी तब भी हमने कहा था। अब vaccine का ढांचा, vaccine की प्राइसिंग का ढांचा हमारे सामने एक मई से आने वाली पॉलिसी के हिसाब से स्पष्ट हो गया है और इसके दो बड़े आयाम हैं। पहला बड़ा आयाम यह है कि सरकार ने vaccine का प्राइस decontrolled कर दिया है। क्यों कर दिया है, इस पर कल हमने विस्तार से चर्चा की थी, क्योंकि कोई भी निजी कंपनी या कोई भी नया नया प्रोड्यूसर भारत में तब आएगा जो जब उसे कम से कम लागत या लागत से थोड़े ऊपर की कीमत मिलेगी। अभी तो जो कंपनियां भारत में बना रही हैं उसमें एक सरकारी और एक भारतीय कंपनी है, लेकिन कल जब आप फाइजर, मॉडर्ना और स्पुतनिक और बाकी जो छह सात अलग अलग कैंडिडेट हैं, जॉनसन एंड जॉनसन, वो आएंगे तो वो घाटे पर, नुकसान पर vaccine नहीं बेचेंगे बेचेंगे क्योंकि उन्होंने इस, इसके रिसर्च पर पैसा खर्च किया है। या तो सरकार को उन्हें फिनांस करना पड़ेगा या वो कंज्यूमर से उसका उसकी कीमत वसूलेंगे। ये बात स्पष्ट रूप से तय है। ये बात सरकार ने ने, ने परोक्ष रूप से vaccine की पॉलिसी लाते समय समय स्पष्ट कर दी थी, जो तीन दिन पहले आई थी। अब आज हमारे पास जो तीन स्ट्रक्चर है प्राइस के, वो कंफ्यूजिंग है और इस पर बहुत सारे लोग टिप्पणी कर रहे हैं कि भारत में में vaccine के तीन अलग अलग प्राइस है, यानी वन नेशन थ्री vaccine के रेट है। और ये चीज सरकार को शायद सोचनी चाहिए थी, vaccine की पूरी प्राइसिंग स्ट्रक्चर को, जो सोचा नहीं गया। जैसा आपने कहा कि केंद्र सरकार को ढाई सौ पर मिलेगी और, और राज्य सरकारों को चार सौ पर मिलेगी, ये भी एक अनोखी बात बेचेगी।
केंद्र सरकार ढाई सौ पर बेचेगी, केंद्र सरकार को पता हो सकता है उससे कम पे मिले।
हाँ हाँ, आप केंद्र सरकार को उससे कम पे मिलेगी, केंद्र सरकार ढाई सौ पर बेचेगी और राज्य सरकारों को चार को, को चार सौ पर मिलेगी, जो रेट सीरम ने तय किया है। अब आश्चर्य की बात है, प्राइवेट सेक्टर को थोड़ी देर के लिए किनारे कर दें, प्राइवेट सेक्टर से सेक्टर अपने लेवल पर जो भी आ, सुविधाएं देगा या जो बाकी चीजें लेगा, आ, ये समझना जरूरी है और ये ये असंगति सरकार को आने वाले समय में दूर करनी होगी कि एक ही देश में दो अलग अलग सरकारी ढांचों के तहत एक ही कंपनी की vaccine दो कीमत पर कैसे बिकेगी। कि अगर आप कोविशील्ड स्टेट गवर्नमेंट के हॉस्पिटल में लगवाने जा रहे हैं, स्टेट गवर्नमेंट के सेंटर पर लगवाने जा रहे हैं, तो आप उसका चार सौ रुपया देंगे जो आज की कीमत के हिसाब से, और केंद्र सरकार के उस पर लगाने जा रहे हैं तो ढाई सौ रुपया कैसे होगा। ये असंगति कई तरीके की समस्याओं को पैदा करेगी।
तीसरी चीज ये कि जब निजी क्षेत्र के लिए आई है तो छह सौ रुपए है और वो भी ये सीरम की है। अभी कोवैक्स की कीमत हमारे सामने आनी है और अगर हम फाइजर और मॉडर्ना की Vaccine के बारे में बात करें सिद्धांत, तो वो वो और महंगी होंगी क्योंकि उनकी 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 इंटरनेशनल कॉस्ट भी काफी ज्यादा है और उन्हें कूलिंग की और उनको जिस फ्रीजिंग की जरूरत है उसकी कॉस्ट भी ज्यादा है। अब यहाँ दो बड़े खतरे हमको दिखाई दे रहे हैं। हम फिर वही बात कह रहे हैं कि चुनौतियां पहले से बता देना, आपको सतर्क कर देना दर्शक के तौर पर जरूरी है। हम Vaccine का के पूरे प्राइसिंग में एक जबरदस्त घालमेल देख रहे हैं। सरकार को सस्ती मिलेगी, निजी अस्पतालों में में, में कॉस्ट पर बिके, बिकेगी। क्या Vaccine की कालाबाजारी बाजारी नहीं होगी?
हम्म।
कैसे रोकेगा सरकार का तंत्र सस्ती Vaccine को प्राइवेट हॉस्पिटल्स तक पहुंचने में और वहां से लोगों के पास पहुंचने में? पहला सवाल तो यह है। यदि हम मान भी लें कि कि सारी चीजें बेहतर ढंग से चलेंगी तो पहला सवाल है। और इसीलिए हमेशा एक प्रोडक्ट के और एक जैसी सेवा के जब कई तरीके के मूल्य होते हैं तो उसमें हमेशा प्रॉफिट बुकिंग, हमेशा शॉर्टेजेस का फायदा उठाया जाता है। अभी फिलहाल भारत में Vaccine की शॉर्टेज रहने वाली है सिद्धांत, इस पर हम चर्चा कर चुके हैं। भारत में अभी कैपेसिटीज नहीं है, अभी Vaccine की शॉर्टेज रहने वाली है।
जी।
स्वाभाविक सी बात है कि प्राइवेट हॉस्पिटल्स के पास ज्यादा कैपेसिटी होगी, वो एडवांस में ज्यादा Vaccine परचेज कर पाएंगे। राज्य सरकारें दबाव बनाएंगी तो उन्हें Vaccine मिलेगी। क्या ट्रांसपेरेंट ढंग से वो Vaccine उन लोगों को मिलेगी जिन्हें सरकारें देना चाहती हैं? और क्या Vaccine के पूरे डिस्ट्रीब्यूशन में गफलत नहीं होगी? क्योंकि Vaccine के डिस्ट्रीब्यूशन में गफलत हुई है, हम देख चुके हैं अभी जनवरी से अभी तक सरकार कायदे से Vaccine नहीं बांट पाई, चीजें लड़खड़ा गई, Vaccine का वेस्टेज हुआ।
एकदम।
यहाँ एक अस्वाभाविक सा सवाल उठता है कि राज्य सरकारों ने मुफ्त में बांटने की बात कही है। दो राज्य सरकारों की, की चर्चा, दो तीन राज्य सरकारों की चर्चा है कि वो मुफ्त में बांटना चाहती है, ये भी प्राइसिंग से जुड़ा हुआ मामला है।
हाँ, उत्तर प्रदेश सरकार का आ चुका है ऐलान इसमें, वो इसको बार-बार 2022 में होने वाले विधानसभा चुनाव से जोड़कर देखा जा रहा है।
उत्तर प्रदेश तो चुनाव से जुड़ा जा रहा है। तो चुनाव से पहले बिहार में भी बात कही गई थी। अब अब बहुत से लोग इस बात पर उत्साहित हो सकते हैं, फिर हम फिर फिर भी हम वो बात कहते हैं कि सरकारें जो सरकारों का इंटेंशन और इंप्लीमेंटेशन जमीन आसमान का फर्क में होता है। जो सरकारें अभी ऑक्सीजन नहीं पहुंचा पा रही हैं आपके पास, जो सरकारें आपके पास बेड नहीं पहुंचा पा रही, जो सरकारें अभी टेबी फ्लू, फेमी फ्लू और रेमडेसिविर नहीं बांट पा रही, जो मरते हुए लोगों के लिए जरूरी है, उनका नेटवर्क इतनी बड़ी आबादी को, ऑलमोस्ट अधिकांश आबादी को, 18 से 45 साल की आबादी को समय पर Vaccine कैसे दे पाएगा? और उत्तर प्रदेश और बिहार जैसे बड़े राज्य राज्यों को कितना निवेश इस Vaccine को बांटने के ढांचे में करना पड़ेगा, बनाने के ढांचे में करना पड़ेगा, और उस ढांचे के तहत वो कितने लोगों तक पहुंचा पाएंगे, क्योंकि एक प्राइवेट पैरेलल नेटवर्क भी बनेगा।
हम्म।
ये कहना बहुत आसान है कि प्राइवेट सेक्टर से जो खरीद पाएगा वो वो लगवाएगा और नहीं तो वो सरकार की Vaccine के लिए इंतजार करेगा। पर मैं ध्यान रखना जरूरी है कि कोई लग्जरी नहीं है Vaccine लेना। Vaccine लेना मजबूरी है लोगों की, ताकि वो सुरक्षित रह सके और उनके सुरक्षित रहने से बाकी लोग सुरक्षित होंगे, क्योंकि अगर उन्हें Vaccine की सुरक्षा नहीं मिलेगी तो वो संक्रमण के कैरियर होंगे, इन्फेक्शन के कैरियर होंगे।
ऑब्वियसली
तो ये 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 दूसरा दूसरा पहलू है प्राइसिंग का।
नहीं, यहाँ पर, यहाँ पर सॉरी, मैं एक, एक बात यहाँ पे कहना चाहूंगा कि कल मेरी रमन गंगा खेडकर से बात हो रही थी अंशुमान जी, तो मैंने उनसे 10-15 मिनट बातचीत की। मैंने उनसे कहा कि Vaccine से संक्रमण की चेन, बोले उन्होंने संक्रमण की चेन ब्रेक नहीं होगी किसी भी हाल में। आप vaccine लगवाने के बाद भी संक्रमित होंगे, आप संक्रमण कैरी करेंगे, आप करियर बनेंगे, आप दूसरों को देंगे, लेकिन ये तय है कि आप हॉस्पिटलाइज नहीं होंगे।
हाँ।
आपको, आप आप हेल्थ केयर स्ट्रक्चर पे एक एक ज़्यादा लोड की तरह सामने नहीं आएँगे अगर आप थोड़ा दो डोज ले लेते हैं तो। तो मतलब एक एक डिबेट बड़ी है ये मेरे ख्याल से कि vaccine लगवाने के बाद संक्रमण से आप फारिग तो नहीं होते हैं, लेकिन आप हॉस्पिटलाइज होने के रिस्क से के रिस्क से बहुत बाहर चले जाते हैं आप।
ठीक है, ये vaccine की ये डिबेट कि vaccine से कितनी हर्ड इम्यूनिटी आएगी, ये vaccine का जो डोज अभी आपको मिल रहा है ये कितने समय तक प्रभावी रहेगा, आपको दूसरा डोज इसके बाद फिर दो डोज के बाद अगला अगला बूस्टर लेना पड़ेगा, ये सारी बहसें पैरेलल हैं, ये भी वैज्ञानिक और जांच और पड़ताल और, और शोध के बीच में चल रही हैं।
बूस्टर की बात होने लगी कई देशों में। हाँ जी।
माना जा रहा है कि vaccine सुरक्षा है, कम से कम जान तो बचाएगी, कम से कम आपको आ, लोगों की मृत्यु तो रोकेगी। आ, और दूसरी सबसे बड़ी चीज है कि vaccine कम से कम लोगों को एक कॉन्फिडेंस तो देगी कि वो सिस्टम में काम कर सकें, निकल सकें, जा सकें, और उनके भीतर एक प्रतिरोधक क्षमता तो विकसित करेगी गंभीर बीमारी के तौर पर। और जैसा लक्ष्य रखा जा रहा है, सरकार जितना बड़ा लक्ष्य रख रही है कि पूरी आबादी को लगाया जाना है, तो ये सोच समझ कर ही लक्ष्य रखा जा रहा है कि vaccine ही अकेला बचाव है तात्कालिक तौर पर, वो सबको पहुंचना चाहिए। तो प्राइसिंग को लेकर गफलत है, प्राइसिंग को लेकर अभी एक तीसरा लेवल और आएगा जब हमारे सामने विदेश की vaccine आएंगी, जैसे कि आपने जिक्र किया कि स्पुतनिक वी, स्पुतनिक फाइव जो आने वाली है डॉक्टर रेड्डी लैब की, उनकी प्राइसिंग उनके इंटरनेशनल प्राइस के बराबर होगी। तो अब क्या है कि हमें भारतीय बाजार में एक ही बीमारी की vaccine की कई मूल्य दिखाई देंगे, और अगर फाइजर और मॉडर्ना की vaccine जिनकी कीमत को लेकर पहले से चर्चा है वो है, तो हमें चार पांच रेंज की vaccine के प्राइसेस दिखाई देंगे। इनके बीच में vaccine vaccination जो कि सरकार की जिम्मेदारी है वो उसे कैसे निभाया निभाया जाएगा ये हमें देखना होगा। लेकिन कम से कम सरकार को इतना जरूर करना चाहिए, सोचेगी सरकार आने वाले समय में सोचना चाहिए कि कम से कम सरकारी नेटवर्क में तो vaccine के दो प्राइसेस ना हो, सरकारी ढांचे में तो vaccine की दो कीमतें ना हो कि केंद्र पर सस्ती और और और, और राज्यों से महंगी vaccine मिले।
हम्म। ऑब्वियसली।
और दूसरी एक और चीज है कि एक होड़ और शुरू होगी, चुनाव वाले राज्य मुफ्त में vaccine देने की कोशिश करेंगे पर बाकी राज्य नहीं दे पाएंगे।
हाँ।
हर राज्य की एक क्षमता नहीं होगी, वित्तीय स्थिति नहीं होगी, पूरे एक साल में बिखरे हुए बजटों के बावजूद के बाद स्वास्थ्य सेवाओं को बचाने और चलाने पर जो भी खर्च राज्यों ने किया उसे बचाने के बाद उनके पास एक क्षमता होगी नहीं। कितने राज्य ऐसे होंगे जो अपनी पूरी आबादी को मुफ्त vaccine दे पाएंगे, और अगर उन्होंने मुफ्त vaccine देने की कोशिश की तो कितना लंबा समय उन्हें लगेगा लोगों तक ये सुविधा पहुंचाने के लिए, ये पहलू भी हमें ध्यान में रखने होंगे।
हाँ, और मिला जुला कर एक बड़ी वित्तीय असमानता की ओर हम देख रहे हैं जिसमें vaccine लगवाना है तो आपको एक बड़े जटिल सिस्टम से होकर गुजरना पड़ेगा। Vaccine कैसे सभी लगवा पाएंगे, मेरा ये भी सवाल है अंशुमान जी। वही बात है, ढाई सौ रुपए में अगर केंद्र दे रही है लोगों को vaccine तो उससे कम में प्रोक्योर कर रही है। जो डोज 800 में, दो जो दो डोज 800 में केंद्र राज्य सरकारों को मिल रहे हैं, वो हो सकता है हमें एक हजार रुपए में मिले। प्राइवेट अस्पतालों को जो दो डोज 1200 में मिल रहे हैं, वो हो सकता है हमें 1500 में मिले।
हाँ।
तो एक, एक वो डिफरेंस, प्रॉफिट का डिफरेंस तो वो और भी बड़ा और वृहद होता जाएगा।
और भी बड़ा होगा। और आप एक परिवार के लिए इसकी लागत देखिए ना सिद्धांत, अगर किसी एक परिवार में मान हाँ, अगर आप मानिए कि किसी एक परिवार में में पांच लोग हैं जो vaccine की आ, की की एलिजिबिलिटी में आते हैं, 18 साल से ऊपर के कि दो आ, दो एल्डर कपल हैं, आ, दो माता पिता हैं, कपल हैं, दो और एक एडल्ट बच्चा है, पांच छह लोग हैं, तो ऐसे परिवारों के लिए vaccine की एक पूरी खुराक की लागत अगर हम प्राइवेट सेक्टर के पर्सपेक्टिव से जोड़ें और वो सारे वर्किंग हैं, उनको से कोई, हाँ, तो कितनी लागत उनके लिए सात हजार से लेकर सात से आठ हजार रुपए, सात से आठ हजार रुपए की लागत उस परिवार के लिए के लिए होगी, और वो भी इस पर कि उसे तत्काल मिल जाए, मिल जाए।
ये हमने अर्थात में डिस्कस किया था पिछले ही साल। नौ, नौ से नौ से दस हजार रुपए, मतलब एक मोटा मोटी आप सोच चलिए तो नौ से दस।
अगर हम आज बेंचमार्क माने कोविशील्ड के प्राइस को तो, और अगर वो इस आ, जिसकी एफिकेसी के इश्यूज हैं, हैं, अगर हम इससे और बेहतर या आगे की vaccine की बात करें तो शायद लागत और ज्यादा होगी।
हाँ अंशुमान जी, समय थोड़ा सा बचा हुआ है हमारे पास, हम डिस्कस करना चाहते हैं इस पूरी असमानता की खबरों के बीच Serum Institute और कोवैक्सीन बनाने वाली कंपनी भारत बायोटेक ने भी कई मौकों पर यह बातचीत सामने आई है उनके खबरों के हवाले से। उन्होंने बार बार कहा है कि यूएस raw materials पे बैन लगा रहा है, यूएस ने raw materials रोके हुए हैं, जो वॉयल्स होते हैं, जो फिल्टर होते हैं, जो vaccine के प्रोडक्शन के लिए बहुत क्रूशियल एलिमेंट माने जाते हैं, उन पर बैन लगा हुआ है उनके एक्सपोर्ट में। यूएस ने अपने यहाँ जो फाइजर और मॉडर्ना की तरफ क्रूड मटेरियल्स को पंप करने के लिए जो अमेंडमेंट किया, आ, उसको आ, लेकर ये आया है। अब तो ड्रग्स भी यूएस ने बैन किए हैं। स्थितियां क्या हो सकती हैं अंशुमान
सिद्धांत, एक बहुत बड़ा शिफ्ट आया इस साल मार्च में, में जब भारत vaccine एक्सपोर्टर से vaccine इंपोर्टर बन गया।
जी? बाइडेन
जनवरी तक हम भारत को एक vaccine एक्सपोर्टर के तौर पर दुनिया में देख रहे थे, vaccine मैत्री हो रही थी, पूरी दुनिया में vaccine बेची जा रही थी, बांटी जा रही थी, सप्लाई की जा रही थी, और भारत अपने को दुनिया की फार्मेसी बता रहा था।
हम्म
vaccine की कैपेसिटीज दुनिया में पहले से ही एग्जॉस्टेड हैं, बुकड हैं, इस पर हम चर्चा कर चुके हैं। कई दुनिया के बड़े देशों ने अपनी जरूरत से कई गुना ज्यादा vaccine बुक कर रखी है, क्योंकि उनको उन्हें ये उन्होंने अंदाज कर लिया था कि इसकी दूसरी वेव आएगी, तीसरी वेव आएगी, बूस्टर डोज देने पड़ सकते हैं, एक डोज से काम नहीं चलेगा।
एकदम
ये सारी चर्चाएं दुनिया भर के के चिकित्सा तंत्रों में, सरकारों के बीच में है। हम लोग इससे गाफिल या हमारी सरकार इससे गाफिल क्यों थी हमें नहीं पता, लेकिन जैसे ही भारत vaccine के निर्यातक से आयातक बना, इंपोर्टर बना, यानी दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी आबादी वाला देश vaccine दुनिया से आयात करने की स्थिति में, उसका कच्चा माल आयात करने की स्थिति में आया, सिद्धांत पूरी दुनिया में vaccine की सप्लाई डिमांड का पूरा मार्केट बदल गया और चेंज हो गया। दुनिया के सारे देश जिनके पास raw materials थे, जिनके पास प्रोडक्शन कैपेसिटी थी, जिनके पास कंपनियां थी, उन्होंने अपने अपने मार्केट प्रोटेक्ट करने शुरू कर दिए हैं।
है। आप इसे इसे अनुचित माने या उचित माने, इसे अनफेयर माने या फेयर माने, लेकिन ये दुनिया के बाजार की वास्तविकता है। हमें याद करना होगा, हमने एक बार अर्थात में इस बात की चर्चा की थी कि भारत ने डब्ल्यूटीओ में इसकी अपील की थी कि ट्रिप समझौते से बाहर रखा जाए vaccine को, ताकि लोगों को सस्ती vaccine मिल सके, गरीब देशों को सस्ती vaccine मिल सके। वहां भी अमेरिका और यूरोप के देशों ने इसका साफ विरोध किया था कि vaccine के शोध पर पैसा खर्च किया है कंपनियों ने, तो उन्हें उसकी कीमत मिलनी चाहिए। अब यहां भारत की डिप्लोमेटिक परीक्षा है, कूटनीतिक परीक्षा है कि वो कैसे अमेरिका को इस बात के लिए सहमत कर सके कि उसे भारत को कच्चा माल मिल सके, क्योंकि जितना भी पूरा का पूरा ये जो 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 लक्ष्य है ना, जो पूरा का पूरा टारगेट है, ये इस बात पर निर्भर करता है कि हम उतनी vaccine प्रोड्यूस कर भी पाएंगे भारत में कि नहीं। हमने पिछली बार पिछले कल के एपिसोड में कैपेसिटीज पर चर्चा की थी कि seventy five million per month doses की कैपेसिटी है, हमको कितको आपको करीब करीब 1.2 बिलियन डोजेस की कैपेसिटी चाहिए चाहिए। उतनी कैपेसिटी के लिए अब सरकार की कूटनीतिक परीक्षा, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर दबाव बनाने की बनाने की परीक्षा होगी, क्योंकि अब हमें कच्चा माल चाहिए, अब हमें vaccine कंपनियों को भारत बुलाना जरूरी है और वो आएंगे अपनी तकनीक और कच्चा माल लेकर। अब यहाँ हमें देखना होगा कि अगले पंद्रह दिन में, बीस दिनों में भारत सरकार अमेरिका के साथ अपने रिश्तों का कैसे इस्तेमाल करती है और कम से कम भारत की दोनों कंपनियों को तो vaccine आ, आ, मिल पाती है कि नहीं, क्योंकि यहाँ एक बड़ी चुनौती केवल एक मई से vaccine कार्यक्रम शुरू होने की के विस्तार की नहीं है सिद्धांत, अभी दूसरे डोज की, की लाइन में बहुत बड़ी कतार खड़ी हुई है, है जिसे दूसरा डोज दिया जाना है और उसे अब एक मई के बाद प्राइवेट हॉस्पिटल में महंगा डोज मिलेगा जो कि जो कि पहले ढाई सौ रुपए में मिलता था।
हाँ।
तो अभी तो हम नए नए लोगों को फर्स्ट फर्स्ट डोज की लाइन में लाने से पहले वो लोग जिन्हें पहले डोज लग चुके हैं उन्हें दूसरे डोज में, में लाया जाना है, उसकी सप्लाई कैसे होगी ये भी इसी बात पर निर्भर करेगा कि कितनी जल्दी भारत सरकार अपने कूटनीतिक दबाव का इस्तेमाल करके कच्चे माल की आपूर्ति बहाल करा पाती है।
हम्म। हम्म। तो ये था हमारा आज का kharcha-Pani. आप अपनी राय, अपने सवाल, अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। खूब ध्यान से चीजों को आपने आसपास देखते रहिए, लोगों की मदद करते रहिए, खुद को स्वस्थ रखिए, सुरक्षित रहिए और अपना ख्याल रखिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया आपका।